भारत की आज़ादी में ना जाने कितने ही वीर सपूतों ने हस्ते हस्ते अपने प्राणों को इस देश के नियुच्छावर कर दिया भारतिय सुतनतता संग्राम में ऐसे कई क्रांतिकारी बीर थे जिन्होंने अपना सब कुछ नियुवचावर कर भारत को आज़ादी दिलाई ऐसे क्रांतिकारी का नाम भारत के आज़ादी में दिये गए युगदान के लिए सुरनी मक्षरों में लिखा किया है ऐसी एक क्रांतिकारी बीर के बारे में हम आपको बताने चुआ रहे हैं जिनके सम्मान में उनके गाउं हल्धर मवू मुक्तार गंच में प्रविश द्वार बनाया गया एस द्वरान लोगों की आखें नम हो गए हम बात कर रहे हैं अब्धुल खालित खां के चो जंग ए आज़ादी में क्रांतिकारी सिपाई होने के साथी गंगा समुने तहजीव एक विधवान समाज सुधारक और मानपता के मिश्वाल पेस की थी तो चलिए चानते हैं अब्धुल खालित खां के बारे में इस रिपोर् और भारत को आजादी दिलाई इनी स्वतंत्रता संग्राम सैनानियों में एक नाम अब्दुल खालिक खांका है जो जंग ए आजादी में एक क्रांतिकारी सिर्भी होने के साथ ही गंगा जमुनी तर्जीब एक विद्वान एक समाज सुधारक और मानता की मिसाल थे इनका जन्व एक जून 1921 को गोंडा जिले के हलधर मउ मैजापुर के मुकतार गंज गाओं में हुआ और राष्ट्र सेवा वा समा सेवा के दोरान 3 मार्ज 1994 को दुनिया को अलविदा कह दिया अब्दुल खालिख खां अंग्रेजी फॉज में रंगून म्यानमार में तैनाथ थे 1944 में जब नेता जी सुभाष्च चंद्र बोश रंगून पहुँचे और भारतियों से अंग्रेजी फॉज से विद्रो का आवाहन किया तो अब्दुल खालिख खां अंग्रेजी खंज में शामिल और आजदी मिलने तक संघ्र्ष करते रहे इसके बाद देश आजाद होने के बाद अपने गाउँ वापस चले आए आज़ादी के बाद अब्दुल खाली खाने मैज़ापुर में आ फोरा में में हाथ आजमाया उन्होंने अपनी पूरी जिन्दिगी आपसी भाईचारा सद्भाव बढ़ाने वह इंसानियत की भलाई के नाम पर समर्पित कर दिया अब्दुल खाली खां स्वातंदरता संगराम सैनानी के साथ हिंडू मुसलिम दोनों धर्म के पुस्तकों के ग्याता थे अब्दुल खाली खां के पूर्व राष्ट पती जाकिर हुसैन से बहुत ही अच्छे रिष्टे थे अब्दुल खाली खां ने मिडल इस्ट के सभी देशों का दौरा किया इसके अलावा उनकी मिस्त्र के पूर्व राश्च पती सदर नासर से खत किताबत भी होती रहती थी 1955 से 1975 में अमेरिका व्यतनाम युद्ध के बीच अब्दुल खालिक ने अपने तमाम साथी दुरगा सिंग जी, पंडित बसंतलाल, दुरुवराज सिंग, मगन सिंग प्रधान के साथ शांती प्रस्ताव लिखा और इसे संयुक्त राश्ट्र संग वेजा इस प्रस्ताव को संयुक्त राश्ट्र संग में पढ़ा गया और मिनट बुक में दर्श किया गया आज इस महान स्वतंतरता संग्राम सैनानी अब्दुल खालिक के समान में उनके गाउं हल धर मव मुखतार गंज गाउं में एक भव्वे प्रवेश द्वारा बनाया गया जिसका लोकारपन उनके पोत्र मसूद आलम खां वा पूर्व जिल अधिकारी राम बहादुर डॉक्टर मोहमद सादिर खां ने किया इस मौके पर उनके साथ आजादी की जंग लड़ने वाले स्वतंतरता संगराम सैनानी राम अचल दुबे मगन सिंग प्रधान सहित सैक्डो लोग मौजूद थे इस मौके पर पूर्व जिला अधिकारी राम बहादुन ने कहा कि स्वतंतरता संगराम सैनानी के लिए जो सम्मान दिया गया उससे मेरा सर उचा हो गया वही स्वतंतरता सैनानी अब्दुल खालिक के पूत्र मसूद आलम खान ने कहा कि परिवार को त्याग कर दादा जी का आजादी के लिए जंग लड़ना और तब दक लड़ते रहना जब तक देश आजाद नहीं हो गया ये हमारे लिए नहीं बलकि पूरे देश के लिए गर् कर दी यही हम लोगों की प्रेणना हैं जिसे हम सभी आत्म साथ करते हैं इस मौके पर डॉक्टर सादिर खान मसूद आलम खान और पूर्व जिल अधिकारी राम बहादुर ने शहीर के परिवार को सम्माने किया इस कारिक्रम में जहां लोग अभी भूत हुए वही गरीबो हमें सिखाते हैं सारे जहां से अच्छा हिंदोस्त हमारा देखे हमारे गरेंट फादर अब्दुल खालिक हा अंग्रेजी फोज रहते उनीस सो चवालिस में रंगून में जब नेता जी सुबास्चंदर बोस पहुंचे और उन्हें ने आवाहन किया कि नहीं हमें जो भारत में हमने एक स्वागत द्वार बनाया है और देश के हमारे जिले के मात्र शुद्दागां सेनानी है यह आदरिये राम अचल दूबे जी उनके हाथों से और इस जिले के पूर जिलाधिकारी हम सके संदक्षक बहुत ही जन्पद में दियम तो बहुत सारे लोग आये लेकिन जितना नाम आपने गरीबों का दुआएं लेकर के कमाई भई आदरिये राम भादुर साहब को इस कारक्रम की अद्धिक्ता के लिए मैंने जिले के सबसे माने जाने चिकिस्थक और बहुत ही समाजी कारियों में आगे रहने वाले डाक्र साधिर साहब को भी हमने उनकी को लाया हुने शम्मान करने के लिए सुद्नता संग्राल सेनानियों को शम्मान करने के लिए और उन पर आज तमाम अपने अपने लोग विशार व्यक्त करेंगे मैं यहाँ 2011 में डिस्टी मजिस्टेर था और गोंडा के लोगों का प्यार है कि मुझे विविन आउसरों गोंडा से संबादाता तो फैल खान की रिपोर्ट कर दो